Hello guys, welcome back to another pre market analysis video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आज आप लोग मार्केट से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। उसके साथ साथ हम लोग nifty50 एंड banknifty के कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में डिस्कस करेंगे एंड कुछ Stocks भी देख लेंगे। उसके पहले ग्लोबल मार्केट्स एक बार चेक कर लेते हैं, ग्लोबल मार्केट्स में क्या सेंटिमेंट है आज के दिन। तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ग्लोबल मार्केट की सेंटिमेंट, ग्लोबल मार्केट पॉजिटिव में रहने वाला है। कल नैस्डैक ने पॉजिटिव में क्लोजिंग करी है एंड यहाँ पे अगर एस जी एक्स निफ्टी के बारे में डिस्कस करें तो एस जी एक्स निफ्टी एक सौ चार पॉइंट के आसपास अप है। तो मैं निफ्टी से गैप अप ओपनिंग ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आज के दिन। अभी चलते हैं निफ्टी के चार्ट पे और देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स निफ्टी में निकल के आ रहा है। तो गाइज यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं nifty50 के डेली टाइम फ्रेम पे। पहले डेली टाइम फ्रेम पे समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे चल के सारे के सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स देख लेंगे। तो गाइज देखो, अगर पिछले दो दिनों के बारे में डिस्कस करें तो पिछले दो दिनों में nifty50 ऑलमोस्ट साढ़े छः सौ पॉइंट के आसपास अप थी। अब जिन लोगों को टेक्निकल्स का अच्छा नॉलेज है उन लोगों को पता होगा एक हेल्दी ट्रेंड, एक हेल्दी ट्रेंड चाहे वो कोई सा भी ट्रेंड हो, अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड हो, और एक हेल्दी ब्रेकआउट का यही निशानी है कि वो रिट्रेसमेंट देता है। इंपल्सिव मूव के बाद हल्का सा पुल बैक देखने को मिलता है या तो फिर रिट्रेसमेंट देखने को मिलता है, फिर से इंपल्सिव मूव, जैसे कि यहाँ पे इस रेंज, ये इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट इंपल्सिव मूव, उसके बाद sorry impulsive move, pull back, impulsive move. तो अगर आप लोग बी टी एस टी ट्रेड लेते हो या तो फिर कैरी फॉरवर्ड ट्रेड लेते हो, दो दिन में प्रॉफिट में आके ज़्यादा कॉन्फिडेंस में मत आना, क्योंकि हो सकता है आगे चल के आप लोग को एक पुल बैक देखने को मिल जाए, एक हल्का सा करेक्शन देखने को मिल जाए। तो ज़्यादा प्रॉफिट के चक्कर में टोटल कैपिटल को एंगेज नहीं करना है। जैसे आप लोग अगर नॉर्मली रेगुलरली आप लोग बी टी एस टी ट्रेड लेते थे तो जो रूल्स फॉलो करते वही फॉलो करना है। ज़्यादा लालच के चक्कर में आके पूरा कैपिटल एंगेज नहीं करना है एंड थोड़ा सा संभाल के रहना, क्योंकि पिछले दो दिनों में साढ़े छः सौ पॉइंट के आसपास अब थी, तो हो सकता है किसी ना किसी दिन एक गैप डाउन ओपनिंग स्लाइटली देखने को मिल जाए और उस दिन हो सकता है कि मार्केट टोटली कंसोलिडेट करे एक ही रेंज पे, जैसे कि यहाँ पे हुआ था। यहाँ पे देख सकते हो गैप डाउन ओपन होने के बाद अच्छा खासा गैप डाउन ओपनिंग हुआ था एंड मार्केट हल्का सा कंसोलिडेट कर रहा था दो दिनों से। उसके बाद फिर से मोमेंटम आया और बहुत ही बढ़िया एक लेवल दिखा दिया मार्केट ने। तो गाइज़ ये तो हो गया डेली टाइम फ्रेम पे निफ्टी में क्या दिख रहा है वो। अभी चलते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे और सभी के सभी लेवल्स समझ लेते हैं आज के ट्रेड के लिए। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग nifty50 के फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सभी के सभी इंपॉर्टेंट लेवल्स। और देखो आज एस जी एक्स निफ्टी एक सौ पॉइंट के आसपास अप है, तो मैं एटलीस्ट फिफ्टी, देखो गैप अप ओपनिंग खुलेगा ये तो कंफर्म है, मतलब कंफर्म तो नहीं बोल सकते, लेकिन उसके गैप अप ओपनिंग खुलने के चांसेस ज़्यादा है। मैं साठ से सत्तर पॉइंट के आसपास की गैप अप ओपनिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ from Nifty fifty. Don't quote me on that, इसका उल्टा भी हो सकता है, हो सकता है गैप डाउन ओपनिंग हो जाए, लेकिन as of now global market का जो सिनेरियो दिख रहा है, as of now S G X Nifty का जो सिनेरियो दिख रहा है उसके हिसाब से गैप अप ओपनिंग ही बन रहा है nifty50 में। सभी के सभी लेवल्स आप लोगों के सामने है, जैसे प्राइस एक्शन बनेगा उसके हिसाब से आप लोगों को ट्रेड लेना है। मैं करंट मार्केट प्राइस को इरेज कर रहा हूँ ताकि बाद में कोई भी कंफ्यूजन ना हो रिगार्डिंग द लेवल. अभी अगर आप लोग चाहते हो तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, कहीं पे नोट डाउन भी करके रख सकते हो। तो गाइस ये तो हो गया nifty50. अभी हम लोग चलते हैं banknifty की तरफ और देखते हैं कि banknifty का क्या सीन चल रहा है।
तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं BankNifty के डेली टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे भी मैं सेम ही चीज़ बोलूँगा निफ्टी के जैसे। देखो guys Nifty fifty and bank Nifty totally sync में ट्रेड कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आप लोग साफ पता चल ही रहा है आप लोगों को। सेम ही बोलूँगा, अगर आप लोग कैरी फॉरवर्ड या तो फिर बी टी एस टी ट्रेड लेते हो तो संभाल के रहना, हो सकता है आप लोग को आगे चल के एक हल्का सा पुल बैक देखने को मिल जाए फ्रॉम द ओवरऑल मार्केट, ठीक है। अभी चलते हैं फाइव मिनट्स की टाइम फ्रेम पे और सभी के सभी इंपॉर्टेंट लेवल्स एक बार देख लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं फाइव मिनट्स की टाइम फ्रेम पे। Hence Nifty fifty and bank Nifty sync में ट्रेड कर रहा है। तो अगर nifty50 की nifty50 भी अगर गैप अप ओपन होता है तो मैं BankNifty से भी गैप अप ओपनिंग की एक्सपेक्टेशन रखूँगा। बाकी गैप डाउन ओपनिंग भी हो सकता है, आज थोड़ा सा कंसोलिडेट भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं बोल रहा था पुल बैक भी देखने को मिल सकता है। बाकी जैसे प्राइस एक्शन बनेगा उसके हिसाब से आप लोगों को ट्रेड लेना है। सभी के सभी लेवल्स आप लोगों के सामने है। चालीस हज़ार तक की लेवल्स, चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक की लेवल यहाँ पे आप लोगों के सामने ड्रॉ किया हुआ है। मैं करंट मार्केट प्राइस को इरेज कर रहा हूँ ताकि बाद में कोई भी कंफ्यूजन ना हो रिगार्डिंग द लेवल्स. अगर आप लोग चाहते हो तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, कहीं पे नोट डाउन करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। अभी आज के लिए कुछ Stocks देख लेते हैं। तो गाइज हम लोग का जो फर्स्ट स्टॉक है वो है डीएलएफ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे खुला हुआ है और ये डीएलएफ जो है वो एक ही रेंज पे कंसोलिडेट करी है, लेकिन अगर देखा जाए तो ये स्लाइटली अप मूव दिखा रही है। कंसोलिडेट करते करते अप मूव ये डीएलएफ दिखा रही है। तो देखो wait for the breakout of this rectangle. देखो नॉर्मली अगर ऐसे ही मतलब कंसोलिडेट करते करते अगर ब्रेकआउट देता है तो अलग बात है, लेकिन अगर प्रॉपरली ब्रेकआउट देता है जैसे कि यहाँ पे impulsive move, retracement, impulsive move, तो रिट्रेसमेंट के बाद आप लोगों को एंटर करना है, ब्रेकआउट के बाद नहीं। नॉर्मली इसके ऊपर क्लोजिंग कर दिया मतलब ब्रेकआउट हो गया, इसके बाद आप लोगों को एंटर नहीं करना है, रिट्रेसमेंट के बाद एंटर करना है, क्योंकि हो सकता है इसके ऊपर तो क्लोजिंग कर दिया ऐसे चलते चलते, हो सकता है फिर से यहाँ पे कंसोलिडेट करने लग जाए, कोई भी मेजर मूव ना दिखाए। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ रिट्रेसमेंट के बाद एंटर करना है आप लोगों को। रिट्रेसमेंट जब हो जाएगा, रिट्रेसमेंट के बाद एंटर करना है for the target of four hundred. Again मैं रिपीट कर रहा हूँ, रिट्रेसमेंट के बाद एंटर करना है, चाहे कितनी भी लालच हो रहा हो, लेकिन रिट्रेसमेंट के बाद ही एंटर करना है। विदाउट अगर रिट्रेसमेंट एंटर कर रहे हो तो हो सकता है आप लोग ट्रैप्ड हो जाओ। चार सौ का होगा आप लोगों का टारगेट। अगर इसके ऊपर प्रॉपरली क्लोजिंग होता है, प्रॉपरली ब्रेकआउट होता है तो ही एंटर करना है, otherwise simply avoid the trade. चार सौ रुपये के लेवल एक साइकोलॉजिकल लेवल निकल के आ रही है, बहुत ही बढ़िया टारगेट आप लोगों को बना के देके चला जाएगा। अगर रिट्रेसमेंट 395 के लेवल से भी लेता है तो पाँच रुपये का target with in a day आप लोगों को देखने को मिल जाएगा फ्रॉम डीएलएफ। तो गाइस ये तो हो गया हमारा फर्स्ट स्टॉक। अभी हम लोग चलते हैं सेकंड एंड आखिरी स्टॉक की तरफ। हमारा जो सेकंड एंड लास्ट स्टॉक है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। फाइव मिनट्स के एनएससी के टाइम फ्रेम पे हम लोग आ चुके हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आज एनी टाइम ब्रेकआउट हो सकता है, हो सकता है आज ओपनिंग होने के साथ साथ ही ब्रेकआउट देखने को मिल जाए फ्रॉम दिस कंपनी. यहाँ पे भी मैं सेम ही बोलूँगा, रिट्रेसमेंट के बाद आप लोगों को ट्रेड लेना। अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हो रहा है तो ऊपर की तरफ की टारगेट आप लोगों के सामने है, अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट हो रहा है तो नीचे की तरफ की भी टारगेट आप लोगों के सामने है। लेकिन ट्रेड हमेशा रिट्रेसमेंट के बाद ही लेना है और वो मैं क्यों बोल रहा हूँ उसके पीछे का रीज़न जान लो।
देखो गाइस आज ओपनिंग होने के साथ साथ ये जो आप लोगों को सपोर्ट दिख रहा है ये टूट जाएगा, क्योंकि अगर साइडवेज भी हो जाता है तो भी ये सपोर्ट टूटने वाला है आज के दिन। तो इसलिए बोल रहा हूँ हो सकता है यहाँ पे साइडवेज हो जाए टोटली। ये जो 2664 की जो रेजिस्टेंस है, 665 की जो रेजिस्टेंस है, यहाँ पे साइडवेज हो जाए मार्केट, सॉलिड रिलायंस यहाँ पे साइडवेज हो जाए। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ मेजर मूव देने के बाद जब रिट्रेसमेंट देगा मतलब ब्रेकआउट कंफर्म हो गया, एकदम इंपल्सिव मूव उसके बाद देखने को मिलेगा, उसके बाद ही आप लोगों को ट्रेड लेना है, उसके पहले आप लोगों को ट्रेड बिल्कुल भी नहीं लेना है। सभी के सभी टारगेट्स आप लोगों के सामने है। अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट होते है तो उसके हिसाब से आप लोगों को ट्रेड लेना है, अगर ऊपर की तरफ हो रही है तो उसके हिसाब से आप लोग ट्रेड उसके हिसाब से आप लोग को ट्रेड लेना है। तो देख सकते हो यहाँ पे, अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो, कहीं पे नोट डाउन करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइज अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and definitely guys stay safe.